काल की करतूत। एक राजा था, वह अपने राज्य में सदा सुख शांति चाहता था। एक दिन वह सैर अकेले निकला, जब कुछ दूर गया तो देखा कि एक रीछ आ रहा है, फिर देखा कि दूसरी तरफ से एक शेर आ रहा है। रीछ शेर को देखते ही टूट पड़ा, शेर भी डट गया, दोनों आपस में लड़ने लगे। अंत में रीछ ने भालू को मार डाला और आगे बढ़ा। राजा रीछ के पीछे पीछे चला, थोड़ी दूरी आगे गया तो देखा कि वह रीछ बहुत ही सुंदर एक औरत हो गया। राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ। राजा औरत के पीछे पीछे जाने लगा। थोड़ी दूर जाने पर एक मैदान में एक कुआं था। कुएं से कुछ दूरी पर एक गांव था। वह और उस कुएं पर बैठ गई। राजा चुपचाप एक पास में झाड़ी थी वहीं छुप गया और तमाशा देखने लगा। थोड़ी देर में दो जवान आए, दोनों भाई थे, दोनों सैनिक थे, छुट्टी में घर आ रहे थे। दोनों साथ में अपने सामान तथा तलवार लिए थे। दोनों भाई उस कुएं पर पानी पीने के लिए बैठे और विश्राम करने लगे। बड़े भाई ने कहा कि मैं कुएं से पानी निकालता हूँ, तब तक पास के गांव की दुकान से कुछ मिठाई लाओ, फिर पानी पिएंगे। छोटा भाई चला गया। इतने देर में उस और ने बड़े भाई से कुछ इस तरह बात किया कि वह उस पर आसक्त हो गया। जब छोटा भाई दुकान से आ गया तो बड़ा भाई किसी काम से फिर दुकान पर गया। इस बीच उस औरत ने छोटे भाई से बात करके उसे मोहित कर लिया और अपने बालों को बिखरा कर कपड़े को जहां तहां फाड़ दिया। जब बड़ा भाई आया तो और ने इशारा किया। बड़ा भाई छोटे भाई पर आग बबूला हो गया। छोटे भाई ने कहा कि मैं इससे शादी करूंगा। बड़े भाई ने कहा तुम कैसे करोगे, मैं इससे शादी कर चुका हूँ। दोनों आपस में इस प्रकार बात की बात में लड़ गए कि दोनों ने तलवार खींच लिया और एक दूसरे को मारकर दोनों वहीं खत्म हो गए और तब वह और उठकर चल दी। राजा भी पीछे पीछे चला। वह औरत चलते चलते नदी के किनारे पहुंची और वहां पहुंचते ही सांपिन बन गई। एक नाव खुल चुकी थी। बीस पच्चीस आदमी उस पर सवार थे। वह सांपिनी उसी नाव पर चढ़ गई। राजा भी एक दूसरी नाव पर चढ़ के उसका तमाशा देखता रहा। थोड़ी देर में राजा ने देखा कि वह नाव में इस तरफ से भाग दौड़ करने लगी। नाव के लोग कभी आगे जाते कभी पीछे भागते। क्षणमात्र में ही इतना नीचे ऊपर नाव हो गई कि उलट गई। नाव के सभी लोग पानी में डूब गए। तब सांपिन नदी के उस पार निकली और एक साधु का वेश बनाकर आसन लगाकर बैठ गए। चंदन माला कमंडल सब साथ था। राजा ने सोचा यह अच्छा अवसर है, अब पूछना चाहिए कि यह कौन है।
हिम्मत करके राजा पंडित के सामने गया, प्रणाम किया और पूछा कि महाराज आप कौन हैं, क्या करते हैं? मैं आपका खेल बहुत देर से देख रहा हूँ, अब आप क्या करेंगे? पंडित ने कहा कि क्या करोगे जानकर, जाओ तुम राजा हो, अपना काम करो। राजा ने प्रार्थना किया। बहुत विनती करने पर पंडित ने बताया कि राजन मेरा नाम है काल, मैं सबका काल हूँ। तुमने देखा कि जिनको जैसे खत्म करना था मैंने उनको खत्म किया, मेरा यही काम है, अब चले जाओ। राजा ने कहा कि महाराज अब क्या करेंगे? पंडित ने कहा कि यह मत पूछो, तुम चले जाओ। राजा ने तब पूछा कि अच्छा महाराज, मुझे कृपा करके यह बता दें कि मैं कब मरूंगा और कैसे मरूंगा। पंडित ने कहा कि यह नहीं बताऊंगा कि कैसे मरोगे, परंतु यह याद रखो कि जब कभी तुम कोठे पर से गिरना और घुटने में तनिक भी खरोंच लग जाए तो समझ जाना कि तुम्हारी मौत हो जाएगी। राजा ने सुन लिया और वापस चला आया। संयोगवश कुछ ही ने बाद राजा एक दिन अचानक कोठे पर गिर पड़ा, घुटने में जरा सी खरोंच लगा। राजा ने कहा कि तुम लोग राजपाट संभालो, अब मैं जाऊंगा। उसके बातों पर किसी ने विश्वास नहीं किया क्योंकि वह तंदुरुस्त था और कोई विशेष चोट भी नहीं लगी थी। परंतु थोड़ी देर में ही राजा शांत हो गया। इसीलिए किसी को अपने शरीर पर विश्वास यह नहीं करना चाहिए कि हमें तो बहुत दिन जीना है, पता नहीं कब किसके दिन पूरे हो जाएं। मरने के पहले अपनी आत्मा को अपने घर पहुंचा दें, शरीर को किराए का मकान समझें। वक्त पूरा होते ही इसका मालिक काल तुरंत मकान खाली करा लेगा। काल तो काल है ही, उसके यहाँ दया नहीं, उसने कभी आज तक किसी को माफ नहीं किया। जन्म देना और मारना उसका काम ही है। मनुष्य शरीर पाकर अगर काम आपने नहीं किया तो फिर।